Kejriwal ji बाहर आ चुके हैं जेल से और आम आदमी पार्टी कहती है कि संविधान की जीत हुई है और वो ये भी कहते हैं कि पूरा गेम जो है bjp का रचा हुआ था।
एक बात बताइए, एक तरफ वो कहते हैं संविधान की जीत हुई है, दूसरी तरफ कहते हैं ये modi का रचा हुआ खेल था। एक बात है, ये modi का रचा खेल था तो संविधान की जीत नहीं हो सकती, और संविधान की जीत हुई है तो modi का इसमें रोल ही क्या था? अगर एक बात बताइए, अब आप कहते हैं अपना Kejriwal जी बाहर आ गए तो ये जो झीलें हमारे को उपहार में दी हैं Kejriwal जी, इसमें जाकर के दिल्ली की जनता नाचना शुरू कर दे? आप बताइए, Kejriwal जी जो आए हैं वो उसी तरीके से आए हैं जिस तरीके से लालू प्रसाद यादव जी आए थे चारा घोटाले में, जिस तरीके से rahul gandhi जी आए थे, जिस तरीके से सोनिया गांधी जी आई हुई हैं, जिस तरीके से वो कन्हैया कुमार की गर्दन काटने वाला आया हुआ है, और जिस तरीके से अलग अलग नेता जो अलग अलग घटनाएं दे करके अंजाम दे करके जुल्म कर करके बाहर घूम रहे हैं ना बेल पे, उसी संविधान के तहत Kejriwal जी बाहर आए हैं। कुछ बाइज्जत रिहा होकर के नहीं आए, या कोर्ट ने ऐसा नहीं कहा कि आपके जितने भी गुनाह थे वो सब खारिज हो गए, आपको रिहा किया जाता है, ऐसा नहीं कहा उन्होंने, उन्होंने बेल पे भेजा उनको।
सही है, लेकिन जो है Kejriwal के जो नेता हैं लोग कहते हैं कि कट्टर ईमानदारी की जीत हुई है, कट्टर ईमानदारी।
कट्टर ईमानदारी की जीत होती तो सर ये अपने जो बेगुनाही के सबूत थे ना वो लोगों के सम्मुख रख देते। जैसे कश्मीर फाइल्स का कह रहे थे ना, यूट्यूब पे डाल दो, फ्री करने की क्या जरूरत है, तो ये अपनी बेगुनाही के सबूत भी डाल देते। इनके जितने कार्यकर्ता है दिल्ली के एक एक कोने में बैठ जाते, वो सबूत लेकर के और आने जाने वाली पब्लिक को दिखाते कि ये देखो शराब घोटाला नहीं हुआ है, ये देखो Kejriwal का इसमें कोई रोल नहीं है, ये buy one get one scheme हमारी नहीं थी, और ये जो हमने शराब नीति लागू करके खुद वापसी ली वो हमने दबाव में ली। ये सारी चीजें वो बोलते ना, किसी को आपने देखा बोलते हुए? संजय सिंह जी अंदर चले गए, क्यों गए सबको पता है, बेल पे आए। बेल तो भैया जी यहाँ पर अभी कोई झगड़ा कर देगा ना, किसी का सर भी फाड़ देगा तो संविधान के तहत वो भी बेल लेकर के आ जाएगा। मर्डर भी कर देगा ना, जब तक उसका गुनाह साबित नहीं होगा वो भी बेल लेकर के आ जाएगा। तो बेल कोई अलग सी चीज नहीं Kejriwal जी ने कर दी कि हम कहें जी Kejriwal जी ने एक अलग वो कर दिया, संविधान बाबा साहब का था। अरे तुमने संविधान की तो पूजा ही कब, तुमने संविधान की रक्षा हेतु बात ही कब करी है तो बताओ।
पूरे पंजाब में, पूरे दिल्ली में चारों तरफ उत्सव हो रहा है कि Kejriwal जी बाहर आए हैं और आप कह रहे हैं कि जो है तमाम आरोपियों का नाम गिना दिए कि उनके जैसा सब आए।
उसी पंजाब में उत्सव हो रहा है जहां पर अभी लोकसभा चुनाव के अंदर लात मार के congress की ज्यादा सीटें दे दी गई। उसी दिल्ली में उत्सव मनाया जा रहा है जहां 7 की 7 सीटें जो हैं उठा करके भाजपा की झोली में डाल दी गई। कौन है ये उत्सव मनाने वाले? ये उनके कार्यकर्ता हैं। कुछ तो अंदर से दुखी हैं क्योंकि उनको लगा था शायद Kejriwal अब और 2-4 साल बाहर नहीं आएगा और किसी ना किसी को हमारे में से एक मुख्यमंत्री की कुर्सी मिल जाएगी। या संजय सिंह खुश हो रहे होंगे, या सिसोदिया जी आए वो खुश हो रहे थे, या फिर आतिशी जी खुश हो रही थी। अब तीनों के ही सोच के ऊपर पानी फिर गया Kejriwal जी के बाहर आते। अभी तो आप ये शुक्र मनाओ कि कल या परसों की मैं वीडियो देख रहा था, जो हमारे सीजीआई के सबसे बड़े वरिष्ठ जज साहब हैं, उनके घर में गणपति जी का पूजन करते हुए modi जी दिख गए थे। अगर आज इनको बेल नहीं मिलती तो ये कहते हैं भैया सीजीआई के जज को खरीद लिया modi ने जाके। तो ये तो मतलब बेवकूफों की टोली है।
अच्छा, दिल्ली में चुनाव होने हैं। आम आदमी पार्टी के जितने भी बड़े नेता थे वो लगभग छूट चुके हैं, क्योंकि सब जेल में चले गए थे, जो बड़े बड़े नेता कहा जाते थे। क्या लगता है चुनाव पे इसका असर रहेगा? Kejriwal जी भी बाहर आ चुके हैं।
बिल्कुल, आप ये बताओ क्यों नहीं पड़ेगा? आप ये बताओ, शीला दीक्षित जी थे, शीला दीक्षित जी ने जितने हम कहते हैं congress पार्टी के थे ना, उन्होंने भारत के अंदर, दिल्ली के अंदर कितना विकास किया। ये फ्लाईओवर की देन देख लो, कॉलोनी के अंदर जो पुरानी सीवर लाइनें सड़कें डली हैं, ये इन्हीं की देन थी। लेकिन जो Kejriwal जी आए हैं, आप मुझे कभी इन जगहों को छोड़ दे तो केंद्र शासित है, किसी कॉलोनी के अंदर जाना और आप जाकर के देखना कितने नए सीवर लाइन डले हैं, कितनी नई सड़कें कॉलोनियों के अंदर बनी है और कितनी ये पार्कों के उद्यान जो हैं दोबारा से नए हुए हैं। आपको मतलब 100 में से 2 दिख जाए तो बहुत बड़ी बात होगी, आपको 100 में 2।
आंटी जी आइए ना,
लेकिन हाँ, फ्री बस कर दी, बहुत अच्छी बात है। फ्री बस करने के बाद एक भी नई बस नहीं आई डीटीसी की बाहर दिल्ली के अंदर, लेकिन 1000 रुपये फ्री कर दिया, महिला को देने का वादा भी कर दिया।
आइए सर।
आप ये देखो ना, नई बस, और बस की तो हालत ऐसी हो गई है, वो टिकट बचाने के चक्कर में वो बस चलती चलती कब आग में तब्दील हो जाती है, वो भागने का मौका भी नहीं मिलता महिला को कि मैं उतर के भाग जाऊं।
कैसे कैसे हो पाता है? इतना दिन तक मुख्यमंत्री को बंद करा के रखे थे पूरा आम आदमी। आप जो है, जो bjp समर्थक हैं वो कहते हैं कि जो है न्यायिक प्रक्रिया था, सीबीआई ईडी उठा रखे थे।
एक बार
पूरा आम आदमी पार्टी कहता है कि bjp वालों ने बंद करा रखा था।
एक्चुअली हम जब भी बात आती है इस चीज की, हम आंखों में पट्टी बांध लेते हैं या कबूतर बन के बैठ जाते हैं कि बिल्ली आ रही है और हमें खाएगी नहीं, आंखें बंद कर लो। सबको पता है Kejriwal के खिलाफ अजय माकन जी, congress के वरिष्ठ नेता, उन्होंने बोला था गोवा चुनाव के अंदर धांधली का पैसा लगाया गया है। सुप्रिया श्रीनेत congress की प्रवक्ता, उसने मीडिया पे आ करके बोला था कि आम आदमी पार्टी 100 करोड़ का घपला करके बैठी है शराब घोटाले के अंदर, और इनका शराब का घपला जो था उजागर करने वाले हम हैं, भाजपा कहां श्रेय ले रही है। लेकिन जब लोकसभा चुनाव में इनका गठबंधन हुआ, सारा टीकरा फोड़ दिया modi के ऊपर कि उसने सीबीआई खरीद ली, ईडी खरीद ली। अरे एक बात तो सीबीआई, ईडी, कोर्ट ये सब खरीदना इतना आसान होता तो वो rahul gandhi के पीछे क्यों पड़ेगा? वो अखिलेश यादव जैसी बड़े नेता के पीछे पड़ता, वो rahul gandhi के पीछे पड़ता, उनको अंदर कराता चुनावों के अंदर, वो ममता बनर्जी को अंदर कराता। इसके अंदर क्या जोर है? दिल्ली से बाहर इसको जानता कौन है? जहां जहां चुनाव लड़ा जमानतें जब्त कराई है। पंजाब के अंदर भी सरकार कैसे ले गया? जब पंजाब में congress की सरकार थी तो इसने वादा किया कि मेरी सरकार बनाओ, मैं सभी फसलों पे एमएसपी दूंगा।
रेत माफियाओं को जेल में भेजूंगा, नशा जो करवा रहे हैं उनको जेल में डालूंगा। ना रेत माफिया जेल में गए वहां, ना नशा कम हुआ वहां पर, ना एमएसपी मिली, लाठियां मिली किसानों को। modi को तो कोस रहे हैं किसान सारे, और नेता उन पर राजनीति भी कर रहे हैं कि हाय modi नहीं दे रहा। 18 रुपए किलो हमारा मतलब जो है वर्ल्ड के अंदर जो गेहूं का रेट है, 22 रुपए किलो modi खरीद रहा है, 28 रुपए सबसे सस्ता आटा मिल रहा है किलो के हिसाब से। वही 28 रुपए वाला जब 40 रुपए हो जाएगा तो किसको कोसोगे जा करके? सरकार को कोसोगे या किसान को कोसोगे या नेताओं को कोसोगे?
आम आदमी पार्टी के संयोजक भी हैं, प्रेजेंट टाइम में मुख्यमंत्री हैं Arvind Kejriwal जी। हरियाणा में भी इलेक्शन है, क्या लगता है इलेक्शन पे असर पड़ेगा?
आप एक बार बताओ, यही दिल्ली चुनाव खत्म हुए थे तो इन्होंने कहा था ना हरियाणा के अंदर हम गठबंधन नहीं करेंगे। अब अचानक ऐसा क्या हो जाता है एक हफ्ता पहले कि ये संजय सिंह जी को बोलते हैं rahul gandhi एंड पार्टी कि हमारे साथ गठबंधन कर लो, और संजय सिंह जी कहते हैं Kejriwal जी जेल में है, मैं उनसे बातचीत करके फिर आपको बताऊंगा गठबंधन करना नहीं करना। आप ये बताओ, इस देश में किसान परेशान है, इस देश में पहलवान परेशान है, इस देश में युवा परेशान है, इस देश में महिला परेशान है, इस देश के अंदर बेरोजगारी से दुनिया परेशान है, उसके बाद भी modi को ये अकेला हराने के लिए जमीन पर क्यों नहीं उतरते? तीसरी बार वो प्रधानमंत्री बन जाता है, उसके बाद भी इनको गठबंधन की आवश्यकता है। कश्मीर का मुद्दा, कश्मीरी पंडितों का नरसंहार हुआ, भगा दिया, भगा दिया, इन्होंने कुछ नहीं किया। लेकिन आज जाकर के एनसी से गठबंधन कौन कर रहा है? एनसी से गठबंधन कौन करके आ रहा है? हम करके आ रहे हैं। तिरंगा जलाने वालों से, सेना को पत्थर मारने वालों से तुम गठबंधन कर रहे हो, जिनको लोकसभा चुनाव में वहां की जनता ने नकार दिया। अब्दुल्ला को हराया, मुफ्ती हारी वहां से, उससे तुम गठबंधन कर रहे हो। वो कश्मीरी मुस्लिम जाग गए कि ये हमारे लिए कभी हमारे भविष्य के लिए, हमारे बच्चों के भविष्य के लिए सही नहीं हो सकते, लेकिन ये नेता नहीं जाग रहे, उनसे गठबंधन करके आ रहे हैं। तो इससे निंदनीय बात क्या होगी?
क्या नाम है सर?
संदीप वशिष्ठ।
कहाँ रहते हैं संदीप जी?
मैं दिल्ली।
अच्छा, दिल्ली के तो आज मुख्यमंत्री जेल से बाहर आ गए, क्या कहना चाहेंगे?
जेल से बाहर आए हैं लेकिन शर्तों पे आए हैं।
हाँ।
वो घर का काम करने के लिए आए हैं, राजनीति करने के लिए नहीं आए हैं।
अच्छा, हाँ, तो इसमें भी तो आम आदमी पार्टी बहुत खुशियां मना रही है पूरे पंजाब में, पूरे दिल्ली में।
हाँ जी। बात बताओ, रिहा तो नहीं हुए हैं, हैं तो बेल पे ही, और जितने भी हुए बेल पे ही हुए हैं।
हाँ, अच्छा,
संविधान की जीत अब हो गई। जब जेल में थे तो सुप्रीम कोर्ट खरीदा हुआ था, उसी सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दे दिया, बेल कर दी, है ना।
सही है।
जब जेल होती है तो संविधान और modi, और बेल होती है तो संविधान की जीत।
हाँ हाँ, सही कह रहे हैं।
ये दोगली राजनीति कब तक करोगे तुम?
हाँ हाँ, क्या लगता है इलेक्शन भी है सामने दिल्ली में और हरियाणा में भी है, असर पड़ेगा Kejriwal जी का बाहर आना?
दिल्ली में अभी कहाँ है?
4-5 महीने होगा, 6 महीने बाद होगा ना,
हाँ, दिल्ली में कहाँ होगा
काहे नहीं होगा?
अभी, कहाँ से हो जाएगा? दिल्ली में 25 में है। हाँ, तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
नहीं पड़ेगा।
फ्री का लॉलीपॉप कब तक दोगे आप?
फ्री का लॉलीपॉप कहाँ भाई, सब देते हैं, वो भी वही कहते हैं।
भाई साहब एक बात बताओ, गंदा पानी
हाँ
पी के आदमी बीमार होगा, वो फ्री का लॉलीपॉप, बस साफ पानी हो तो मान भी लिया जाए।
पूरा काम ठीक ठाक होता, लेकिन कह रहे हैं कि Kejriwal जी को bjp वालों ने उठा के जेल में डाल दिया था, कैसे दिल्ली का विकास होगा?
मतलब Kejriwal जी को bjp वालों ने जेल में डाला, क्या bjp वालों ने कहा था शराब घोटाला करो? अजय माकन ने उनका खुलासा करने की कोशिश करी, कौन था इनका गठबंधन का व्यक्ति, congress का, है ना। अब तो उनकी गोद में जाके बैठ गए। इलेक्शन बाद में हुए, उससे पहले घोटाला खुल चुका था।
और सबसे बड़ी बात तो ये, दिल्ली की जनता ये चीज़ क्यों नहीं समझती, मुझे तो समझ नहीं आता कि यही Kejriwal जी जब लिस्ट लेकर के आए थे ना, जन लोकपाल मैं लागू करूंगा और ये सारे लालू प्रसाद यादव से लेकर congress से लेकर शीला दीक्षित से लेकर सबको जेल में डालूंगा, ये सबके पास मेरे पास लिस्ट है भ्रष्टाचार की। आप ये बताओ उसमें modi, अडानी, अंबानी, अमित शाह, राजनाथ सिंह, एस वैष्णव, जयशंकर, इनके नाम थे? नहीं थे। लेकिन आज ये इन सब भ्रष्टाचारियों के साथ मिल गया और उनको हटाने की बात कर रहे हैं जिनका नाम ही इसकी लिस्ट में नहीं था। तो ये बेवकूफ बनाने की जो रणनीति है ये दिल्ली की जनता कब समझेगी, ये नहीं समझ में आ रहा। आप एक चीज बोलो Kejriwal बहुत अच्छा, Kejriwal बहुत अच्छा है, अरे Kejriwal जो अपनी जबान का नहीं रहा, आप उसको कह रहे हो बहुत अच्छा, लेकिन सत्य को तो पहचानो। हम ये थोड़ी ना कह रहे हैं भाजपा का बटन दबाओ, निर्दलीय का दबा के आ जाना अगर आपको नहीं है, लेकिन सत्य को तो आधारो। ये हर जगह झील भर गई। आज से पहले तो शीला दीक्षित की सरकार रही, घोटाले कर लिया congress ने, तब ऐसा हाल नहीं था दिल्ली का जो इन 10 सालों के अंदर देखने को मिल रहा है। Kejriwal जी को बेल मिल गई, अरे Kejriwal को क्या वो कन्हैया कुमार की गर्दन काटने वाला भी बाहर है बेल पे, तो क्या वो उसकी आरती उतारे? उसने बड़ा अच्छा काम किया था। चारा घोटाला खाने वाला लालू प्रसाद यादव भी बाहर है, उसकी भी आरती उतारे, बहुत अच्छा काम किया था। आप बताइए ऐसे कितने rahul gandhi बेल पे है, सोनिया गांधी बेल पे है, रॉबर्ट वाड्रा, ये सब जेल बेल पे है, तो इनकी क्या आरती उतारनी शुरू करते? देश का बड़ा इन्होंने वो किया था। से कहते हैं कसाब जो था इसको फांसी नहीं हो रही थी, अफजल गुरु को फांसी नहीं हो रही थी, तो इनकी आरती उतारनी शुरू कर देते। जब संविधान के तहत उनको निर्धारित हुआ, जज साहब को लगा केस जो है अब सबूत भी मिल चुके हैं और ये साबित भी होता है कि इन्होंने किया था, उस समय उनको फांसी दी गई। लेकिन इन्होंने तो रात को कोर्ट खुलवा दी थी। इन पे जनता क्या विश्वास करेगी आप बताओ? विश्वास करने योग्य भी तो कोई बात होती है। मैं कहूँ हाँ इसने दिल्ली बहुत अच्छी कर दी, बहुत बढ़िया कर दी। अगर हम ये सोचे महिलाओं को 1000 रुपये बस फ्री कर दी, बहुत अच्छा कर दिया, अरे वो बस जल जाती है खड़े खड़े, वो महिला नीचे भी नहीं उतर पाएगी।